Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज मैं आ गई हूँ आपके लिए लेकर के complete face cleaning video. So मेरे फेयरवेल आने वाली है तो मैंने सोचा चलो अपने फेस को थोड़ा सुधारते हैं। तो पहले मैंने अपने हेयर को अच्छे से टाई अप कर लिया है ऊपर। मिनिसो का ये बैंड है। फिर फिर मैंने वाओ का ये फेस वॉश यूज़ किया। उसको अच्छे तरह से फेस वॉश करने के बाद अच्छे से पानी से उसे वॉश कर लिया मैंने। और अर्थ रिदम का ये फेस क्लीनिंग रीयूजेबल पैड्स होते हैं, ये बहुत अच्छे हैं गाइस। इससे आप मेकअप भी आराम से निकाल सकते हो और ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं आपके स्किन पे। फिर मैंने स्टार्ट किया ब्लीच करना। मैंने सोचा ब्लीच फेशियल कर लेते हैं, तो पहले मैंने फेम का गोल्डन ब्लीच लिया और वेगा के फेशियल ब्रश से मैंने उसे अच्छे से लगाया और फिर मैंने उसे 10 मिनट के लिए छोड़ दिया। जब तक वो ड्राई होता है, उसको पहले आप अगर ब्लीच पहले नहीं किए हुए हो तो पैच टेस्ट ज़रूर ले लेना। उसके बाद अच्छे से उसको वाटर से वॉश कर लिया मैंने। फिर मैंने लिया है एम कैफिन का बॉडी एंड फेस स्क्रब। फिर मैंने उसमें थोड़ा सा वाटर मिक्स करके अपने फेस को अच्छे से मैंने स्क्रब कर लिया। अच्छे से दो तीन मिनट मुझे स्क्रब करनी है। फिर मैंने लिया विला वेटा का neck and elbow and knee के लिए ये बहुत अच्छा है ये ये स्क्रबर। और इसमें भी आप सोप या रोज़ वाटर या ग्लिसरीन लेकर के और अच्छे से अपने नेक एरिया, एल्बोज एरिया में यूज़ कर सकते हो। फिर जब स्क्रबिंग करते हो तो स्क्रबिंग करते करते जब वो ड्राई हो जाए तो आप रोज़ वाटर यूज़ कर उसे बीच बीच में गीला करके स्क्रबिंग कर सकते हो। फिर मैंने लिया डर्मा का एक्सफोलिएटिंग लोशन या सीरम कह सकते हो। ये वीक में सिर्फ एक बार यूज़ या दो बार यूज़ करना चाहिए, not more than ten minutes. और इसको अच्छे से फेस और नेक एरिया में अच्छे से लगा करके और इसे कम से कम मैक्सिमम टेन मिनट्स के लिए छोड़ के और फिर वॉश कर लेना चाहिए। और ये वीक में सिर्फ दो बार यूज़ करनी चाहिए। तो मेरा फेस वैसे भी बहुत डल हो रहा था तो मैंने इसे अच्छे से लगा लिया, फिर टेन मिनट्स के लिए छोड़ दिया। फिर मैंने सेटाफिल का क्लेंज़र लिया और ट्यूलिप का मैंने वाइप्स लिया और उसको अच्छे से क्लेंज़र से अच्छे से मैंने उसको वाइप आउट कर लिया। फिर मैंने उसे ल्यूकवार्म वाटर से वॉश कर दिया। फिर मैंने लिया फिर मैंने लिया चारकोल ब्लैकहेड्स रिमूवर। मुझे नोज़ पे नहीं होते हैं, लेकिन मेरे चिक एरियाज़ और मेरे अंडर लिप एरियाज़ में बहुत ज़्यादा होते हैं तो मैंने वहाँ उसे पैच लगा लिया। उसे यूज़ करने का तरीका होता है एरिया को गीला करके फिर पैच को स्टिक कर देते हैं। फिर मैंने वैक्यूम लिया और नोज़ एरिया में जो थोड़े बहुत मेरे ब्लैक हेड्स या वाइट हेड्स होंगे उसको मैंने रिमूव कर लिया और ये बहुत सही होती हैं। आप एक बार स्टीम लेकर के और इसे यूज़ करो, सारे ब्लैक हेड्स आपके या वाइट हेड्स जो भी होते हैं, डर्ट होते निकल जाते हैं। फिर मैंने वेगा का ब्लैक हेड्स रिमूवल इंस्ट्रूमेंट लेकर के अगर थोड़े बहुत ब्लैक हेड्स रह जाएँगे साइड्स के, उसको मैंने निकाल लिया। फिर मैंने एवर यूथ का ऑरेंज पील ऑफ लिया और उसको अच्छे से सारे फेस एरिया पे लगा लिया और उसको कम से कम पंद्रह मिनट तक सूखने के लिए, इसको सूखने में टाइम लगता है, तो पंद्रह से बीस मिनट इसको सूखने के लिए मैंने छोड़ दिया। उसके बाद मैंने इसे अच्छे से रिमूव करके वॉश कर लिया। इतने में मैंने इतने में मैंने एम कैफिन का लिप केयर रेंज जो आई हुई है उसका मैंने लेकर के लिप स्क्रब कर लिया अच्छे से। उनका लिप स्क्रबर बहुत ही अच्छा है और एकदम कॉफ़ी की स्मेल में आती है और बहुत अच्छी स्क्रबिंग हो जाती है लिप्स की। तो मैंने वो किया, फिर उसे वॉश करके मैंने उसी के रेंज का लिप पॉलिशिंग भी लगा लिया। फिर मैंने देखा कि मेरा मास्क अब अच्छे से सूख रहा है या सू सूखने वाला है। मैंने फिर मास्क को उतारना चालू किया। पहले मैंने पैच हटाई चारकोल वाली, फिर मैंने जो मास्क पील ऑफ मास्क लगाई थी, फिर मैंने उसे धीरे धीरे लगाया। और ट्रस्ट मी गाइस, बहुत ही पेन होता है इसमें निकालने में और ये मेरे नोज़ रिंग में भी फंस गई थी। फिर मैंने एलोवेरा लिया खादी का और उसको अच्छे से पूरे फेस पर एज स्प्रेड कर लिया ताकि वो अच्छे से मैं मेरे स्किन को मॉइस्चराइज़ कर दे। क्योंकि पील ऑफ मास्क निकालने के बाद स्किन थोड़ी ड्राई हो जाती है और मुझे फेशियल हेयर भी रिमूव करना था, तो मैं आजकल जनरली रेज़र यूज़ करती हूँ, तो उसको निकालने का बहुत सही तरीका है। इससे क्या होता है, आपका स्किन कहीं कटता भी नहीं है और स्मूथली बहुत अच्छे से रेज़र चलती है और हेयर्स भी रिमूव हो जाते हैं और स्किन में किसी तरीके का कट भी नहीं आता है। तो मैंने इसे अच्छे से पहले अपने अपर लिप फिर साइड वाले सारे हेयर्स निकाल लिए और बहुत ही क्लीन हो जाता है। हेयर्स निकलने के बाद फेस अपने आप ग्लो करने लगता है। फिर मैंने आईब्रोज़ एरिया का भी हेयर्स वगैरह सारा निकाल लिया। फिर मैंने फेशियल मसाजर लिया और मैंने उसे अच्छे से मसाज किया, जिसकी वजह से जो फेस का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ती है तो ग्लो स्किन में अपने आप बहुत अच्छे से आ जाती है। फेशियल मसाज करने से आपके अंदर का जो स्किन होता है ना, बहुत प्यारा ग्लो करता है एक दो दिन के अंदर। फिर मैंने डॉट एंड क्ले का फिर मैंने फिर मैंने डॉट एंड क्ले का क्ले मास्क लिया, जो कि उनके एक्ने प्रोन स्किन के लिए होता है, बट ये मुझे अच्छी लगती है। तो मैंने फिर वो मास्क अपने पूरे फेस पर स्प्रेड किया और इसका कलर इतना प्यारा लगता है मुझे। मैंने उसे पूरे अच्छे से अपने फेस में स्प्रेड कर लिया वेगा के ब्रश से, और वो बहुत अच्छे से स्प्रेड भी हो जाता है। और उसके बाद उसको अच्छे से नेक एरिया को तो बिल्कुल नहीं भूलना, अच्छे से स्प्रेड करने के बाद मैंने उसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ा था जब तक वो ड्राई ना हो जाए। फिर मैं अर्ध रिदम के पैच से, क्लीनिंग पैच से उसको अच्छे से पहले मैंने साफ़ कर लिया और वो अच्छे से रिमूव भी हो गया। सिंपल वाटर से ही वो अच्छे से रिमूव हो जाता है। फिर मैंने फेस सीट मास्क लिया चारकोल का, क्योंकि मैंने आपको बताया मेरा फेस बहुत ही डर्टी हो गया था। मैंने बहुत दिन से उसकी क्लींजिंग नहीं करी थी, तो मैंने सोचा अच्छे से क्लींजिंग कर ही ली जाए। मैंने चारकोल का ही फेस सीट मास्क लिया और उसे अच्छे से अपने फेस पे एडजस्ट करके अच्छे से लगा दिया। फेस सीट मास्क जो होती हैं आपके फेस को बहुत सही मॉइस्चराइज़ भी करती हैं और जितने भी डर्ट एंड इम्प्योरिटीज़ होती हैं उसको बाहर भी निकाल देती हैं। फिर उसको 10 मिनट रखने के बाद मैंने उसे रिमूव कर दिया। फिर मैंने डॉट एंड क्ले का हाइड्रेटिंग जेल लेकर के अच्छे से अपने फेस पर उसे मॉइस्चराइज़ कर दिया और लिप बाम मैंने मामा अर्थ का लिप बाम लगा करके और अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर दिया। सो, ऐसे मेरी फेस क्लींजिंग बहुत अच्छी हो गई और बहुत ही प्यारी ग्लो आई थी और ग्लो फेशियल जो ग्लो आती है एक दो दिन के बाद बहुत अच्छी आती है। सो, ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो और जल्दी जल्दी बेल आइकन को दबाओ ताकि मेरी वीडियोस जब भी आए आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। So bye bye, take care.